नमस्कार दोस्तों, दोस्तों मैं बियल सचीवा, दोस्तों हाली में एक मूवी आई है, यानि एक फिल्म आई है जुसका नाम है ठंग लान दोस्तों साउत किस मूवी ने पूरे बाली बूट को हिलाक रख दिया है इनकी जड़े कबार दिया है ततल मैं इस फिल्म को देखने के लिए तरस रहा हूँ लेकिन क्या करें अभी इसका हिंदी वर्जन नहीं आया है इसलिए मैं देख नहीं पा रहा हूँ बट जैसे ही इसका हिंदी वर्जन आयेगा मैं निच्ची थी देखूँगा और मैं आपसे उमीद रखता हूँ कि आप भी इस फिल्म को जरूर देखेंगे और देखना भी चाहिए क्योंकि यह फिल्म किसी कालपनिक पात्र पर नहीं बनाई गई है बलकि यह फिल्म एक वास्तविक इतिहास पर अची गई है मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस फिल्म में एक पार्ट ऐसा है मतलब एक भाग ऐसा है जिस पर बिरोध होना चाहिए था लेकिन हो नहीं रहा है लेकिन मेरा मानना है कि विरोध होना चाहिए था क्योंकि हाली में कई फिल्में रिलीज हुई है जैसे कंगना रनाउत की एमर्जनसी जिसको लेकर काफी विरोध जताया जा रहा है और हाली में फिल्म और रिलीज हुई है कंधार हाईजैक जिसको लेकर भी विवाद सुरू हो रहा है इसके पहले भी कई फिल्में आई थी जैसे पदमावत उसको भी लेकर विरोध हुआ तांडो उसको लेकर विरोध हुआ पीके उसको लेकर विरोध हुआ लेकिन इस फिल्म को लेकर कोई विरोध नहीं चल रहा है क्यों नहीं चल रहा है दसल मैं आपको बता दू इसका रिजन ये है कि जब फिल्मों में कोई उटपटांग चीजे डाली जाती है फेक डाली जाती है जिसका इतिहास से कोई लेना देना नहीं है तब फिल्मों का विरोध होता है लेकिन जब फिल्में वास्तविक इतिहास पर बनाई जाती है इतिहास में हर चीज को परक कर बनाई जाती है तब इसका विरोध कोई नहीं कर सकता हाँ भाई कोई अपनी माई का लाली पैदा नहीं होता है कि इस फिल्मों का विरोध कर पाए और साइधिया फिल्म भी इसी तरह के कुछ इतिहासिक तौर पर बनाई गई है दोस्तों मैं बिता दू कि इस फिल्म के किस पार्ट पर बिरोध होना चाहिए था लेकिन हो नहीं रहा है दोस्तों इस फिल्म में एक पार्ट है जिसमें कुछ ब्रामड जो है कि भगवान बुद्ध की मूर्तियों को तोड़ रहे हैं यही पर बिरोध होना चाहिए था लेकिन हो नहीं रहा है क्यों नहीं हो रहा है अगर नहीं हो रहा है तो इसका मतलब है कि यह वास्तविक इतिहास है यह इतिहास का एक सच मुखवटा है जो कि इस फिल्म में दर्साया गया है साइद इसलिए बिरोध नहीं हो रहा है दसल हम अभी तक कहानियों में सिर्फ पढ़ते आ रहे थे दुसरों के मुख से सुनते आ रहे थे कि बहुत दुष्टों से दुस्मनी अगर किसी की थी तो ब्रामडों की थी और नालंदा विस्व इद्यालक को बक्तियार खिरजी नहीं ब्रामडों ने जले आ था मलब इस तर के तमाम कहानिया हम सुनते आ रहे थे लेकिन फिर्म में जो पार्ट दिखाया गया इससे यह साबित होता है कि जो चीज़ें हम बर्सों से सुनते आ रहे थे वह एक वास्तवीक इतिहास था तो आखिर यह सारी चीज़े आज के इतिहास में क्यों नहीं पढ़ाया जाता है क्यों नहीं पढ़ाया जाता है इससा मतलब है कि जिन लोगों ने इतिहास रच रच कर हमें भ्रमित कहानिया सुनाते रहें दसल वही लोग इस वास्तविक इतिहास को मिटाने की कोशिस किया मुगलों के पीछे खड़ा होकर तो कनफर्म हो जाती है कि भगवान बुद्ध यानि बौद धर्म को भारत से मिटाने में इनके अस्तित्व को खत्म करने में एक विशेश तपका का एहम रोल रहा है यानि ब्रामणों का एहम रोल रहा है जो कि हम से चुपाया गया समझ रहे हैं बात को तो मुझे लगता है यह चीजे सच है इस फिल्म में और भी बहुत सारे पार्ट ऐसे हैं और भी बहुत सारी कहानिया ऐसी हैं जो वास्तवे की इतिहास को दरसाती हैं और मुझे लगता है कि इस फिल्म को सभी बहुजन समास के लोगों को देखना झाल